आज मैं पैसे कमाने का option trading में एक ऐसा आपको लाजवाब तरीका बताऊंगा जिससे आप हर रोज अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं। कोई स्ट्रेटजी सीखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ऐसा कैंडल जिसको देख के ही, कोई पर्टिकुलर कैंडल भी नहीं है, सारे चीज तफ्तीश से बताऊंगा। उससे पहले हाथ जोड़ के मैं आपको धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप लोगों ने हमारा जो फैमिली है Miliclot का, उसको आपने दस हज़ार सब्सक्राइबर्स में तब्दील कर दिया है। इसके लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आते हैं वापस हमारे वीडियो में। एक ऐसी स्ट्रेटजी, एक ऐसा तरीका, स्ट्रेटजी भी नहीं, बस थोड़े थोड़े देर में आप पैसे कमा सकते हैं। कैसे? option trading में ये बैंक निफ्टी, निफ्टी, फिन निफ्टी तीनों में काम करेगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक मिनट के टाइम फ्रेम पे चले जाना है। हम चले चलते हैं, एक मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगा दिया है। अब जो बात मैं बोलने वाला हूँ उसको ध्यान से सुनेंगे और उसके बाद आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन उससे पहले दो महीना पेपर ट्रेड कर लीजिएगा। बिना पेपर ट्रेड करे अगर आपने इस, इस काम में हाथ लगाया तो हो सकता है आपका नुकसान होगा, इसलिए थोड़ा सावधानी बरतिए, दुर्घटना से देर भली, इसको याद रख के काम करिए। करना क्या है, दिन का जैसे शुरुआत होता है, मतलब मैं बात कर रहा हूं सवा नौ बजे से लेके लगभग नौ पैंतालीस तक, कभी कभार दस बजे तक भी आप क्या-क्या कर सकते हैं। एक मिनट का टाइम फ्रेम हो गया। पहला कैंडल जिस रंग का बनेगा, जो भी रंग है, सवा नौ बजे नौ पंद्रह को जो रंग का कैंडल बनेगा, आप बस एक बात आपके पास होना चाहिए, आपके पास दो डिवाइस कम से कम होना चाहिए, एक मोबाइल, दो मोबाइल होने चाहिए, एक कंप्यूटर लैपटॉप होना चाहिए या लैप-, लैपटॉप और मोबाइल जिससे आप ट्रेड करेंगे। मतलब आपके आंखों के सामने एक स्क्रीन होना चाहिए और आपके दाहिने हाथ में या बाएं हाथ में आपका ट्रेड लेने वाला डिवाइस होना चाहिए। मतलब दो डिवाइस आपके पास होने ही चाहिए। करना क्या है आपको, जैसा ही जिस रंग का भी आपका पहला कैंडल बनता है, आपको तुरंत दूसरे कैंडल बनने, जैसा दूसरा कैंडल बनने जाएगा, पहला कैंडल समाप्त हुआ, तुरंत उसी रंग का, मतलब अगर ग्रीन बन रहा है तो आपको अगला जो, आ, ट्रेड आएगा आपको बाय कर लेना है। मतलब हमने पहले कैंडल क्या देख रहा है कि ग्रीन बन रहा है, मतलब मार्केट अब ऊपर जाएगा, तो सेकंड कैंडल भी आप देखेंगे कि ये ऊपर वाला ही, मतलब ये भी ग्रीन ही बनेगा। मैं सिर्फ एक कैंडल की बात कर रहा हूं, मैं तीन चार कैंडल तक की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ एक कैंडल तक को आपको इसको मंजूरी देनी है। ठीक है, टारगेट इसमें आपका कितना होना चाहिए? टारगेट बहुत नहीं होगा, सिर्फ तीस से लेके पचास पॉइंट तक का आपका टारगेट होगा, सिर्फ तीस से पचास। लेकिन आप कहेंगे ये तो बहुत कम है, बहुत कम हो सकता है, लेकिन आप इसी को दिन में या दस बजे तक बहुत बार ले सकते हैं। इस बात का भी आप ध्यान रखिए, बहुत बार ले सकते हैं। अब मैं आपको पूरा करके दिखाता हूं।
आपने अगर पहला वाला देख रहे हैं कि ग्रीन कैंडल बना है, अगला वाला देखिए ये थोड़ा छोटा बना है। एक मिनट जैसे ही हो जाए बिना रहम करे आप एग्जिट करेंगे, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। एक मिनट के लिए आपका ट्रेडिंग होगा। ये स्कैल्पिंग है, लेकिन स्कैल्पिंग का क्या तरीका है, आपको किसी भी कैंडल पैटर्न्स को समझने की जरूरत ही नहीं है। बहुत सारे लोग होते हैं ना कि उनको कैंडल पैटर्न समझ में नहीं आते कि आपका बुलिश एनगल्फिंग कौन सा है, बेरिश एनगल्फिंग कौन सा है, शूटिंग स्टार कौन सा है, हैमर इन हैमर कौन सा है, इन्वर्टेड हैमर क्या है, नहीं समझ में आता है। हजारों वीडियो देख चुके उसके बाद भी समझ में नहीं आता है कि कितनी लंबाई के बाद, कितनी दूरी के बाद क्या बनने से क्या नहीं समझ। तो मैं आपको सीधा सिंपल एक बता रहा हूँ, पहला कैंडल बन गया जिस रंग का, अगला कैंडल उसको ले लीजिए, छोड़ दीजिए, फिर उसके बाद रंग बदलने दीजिए कैंडल का। जैसे ही दूसरा वाला लाल बन रहा है, जैसे लाल बन गया उसके अगला वाला भी लाल ही बनेगा। लेकिन याद रहे टाइम फ्रेम क्या है आपका, टाइम स्पैन सवा नौ बजे से लेके नौ पैंतालीस तक ये आप इस पे काम करिए, या दस बजे तक मैक्सिमम, इससे ज्यादा मत करिएगा, ठीक है। अब देखिए आपने अगर पहला लाल बन गया है, आपने आप देख रहे हैं कि आपकी आंखों के सामने लाल बन रहा है, तो तुरंत आप अगला कैंडल बनने जैसे शुरू होगा मिनट, आप तुरंत बिल्कुल पुट वाला ऑप्शन ले लीजिए। देखिए आपका फायदा होता है या नहीं, ये ये बन गया आपका फायदा। बस चुपचाप बैठना है जब तक अगला रंग नहीं बदलता है, मतलब ये लाल है, पुट वाला ऑप्शन चल रहा है, इसको बनने दीजिए। आपने एग्जिट कर दिया है, एक मिनट हो गया, आप एग्जिट कर जाएंगे। एसएल कितना लेंगे? एसएल उतना ही लेंगे जितना आपका पहला वाला कैंडल है, या उसका आधा ले सकते हैं। ऐसा बहुत कम होगा कि आपका एसएल हिट भी होगा। अगर होने भी जाए तो आप तुरंत एग्जिट करने के लिए तैयार भी रहे। अगर एसएल के पास आ रहा है या ठीक है, ये ग्रीन कैंडल बना, अगला अगले वाला भी ग्रीन बनेगा, तो तुरंत आप यहां से तुरंत ट्रेड ले लेंगे, जितना मिलेगा 30 मिनट, 30 पॉइंट, 40 पॉइंट, 50 पॉइंट लेके तुरंत एक मिनट के अंदर आपको एग्जिट करके निकल जाना है। दूसरे मिनट तक किसी भी हाल में आपको वेट नहीं करना है, भले ही उसके बाद और मार्केट ऊपर जाए, कोई चिंता करने की बात नहीं है, लेकिन आप रुकेंगे नहीं, इस बात का आप खातरी कर लीजिए। इस बात को आपको प्रैक्टिस करना है जम के। सिर्फ एक मिनट आपको मार्केट में रहना है, एंट्री और एग्जिट एक मिनट के अंदर हो जाएगा, लेकिन प्रॉफिट ये निश्चित आपको मिलेगा। आइए और बैक टेस्ट करते हैं। ये लाल शूटिंग स्टार शानदार, अगला वाला भी आपको मिल जाएगा। रंग बदलने दीजिए, ग्रीन बना है, जब ग्रीन बन रहा है तो यहां पर आप लीजिए या मत लीजिए, आपकी मर्जी है। क्यों? क्योंकि यहां पे मोमेंटम नहीं है। थोड़ा सा इस बात को भी ध्यान में रखिए, थोड़ा सा मोमेंटम अगर रहता है, इस तरह अगर मोमेंटम चल रहा है तो आपको ट्रेड अच्छा मिलेगा, लेकिन मोमेंटम अगर धीमा पड़ रहा है, ये देखिए ये जो जगह है ना, थोड़ा मोमेंटम कम हो रहा है। ये शुरुआत में अच्छा था, फिर अच्छा हुआ, फिर अच्छा हुआ, लेकिन यहाँ से थोड़ा सा आपको कम नजर आ रहा है। तो ऐसे समय पे अगर हो सके तो कम ट्रेड मत करिए, बेहतर रहेगा। एक, एक आध दिन और प्रैक्टिस करके देखते हैं। थोड़ा सा हम एक दिन पहले चलते हैं, दिन की शुरुआत में चलते हैं। ये समय और भी आता है, मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ, पहले ये कंप्लीट कर लेता हूँ। देखिए पहला लाल बना है, उसके बाद भी आप ले सकते हैं, लेकिन बशर्ते वही है, अगर थोड़ा मिल रहा है थोड़ा लेके निकल जाइए। ट्रेंड चेंज होने दीजिए, रंग बदलने दीजिए, जैसे ग्रीन बना उसके बाद आप लीजिए, छोटा मिलता है 20-30 पॉइंट मिलता है, निकल लेके निकल जाइए। कितना खर्चा होगा, बहुत कम होगा। आप 9:45 तक या 10 बजे तक आप इसमें से आराम से 5-6 बार ट्रेड ले सकते हैं और 5-6 को आप 30 या 40 पॉइंट से गुना करके देखिए, इंटू करके देखिए, मल्टीप्लाई करके देखिए, आराम से आपका 100 से लेके 200 पॉइंट आपका निकल के आता है। ये बहुत बड़ा नंबर है सुबह सुबह ही। उसके बाद आप ट्रेड करें या ना करें। और दिखाता हूं मैं प्रैक्टिस करके आपको एक दिन पहले और चल, आप किसी भी दिन बोलिए रैंडमली। चलिए मैं आपको रैंडमली दिखाता हूं। मैं कोई दिन, आप सोचेंगे मैंने यहाँ पे दिन सेट करके रखा है, नहीं, रैंडमली चलते हैं। यहाँ पे रुक जाता हूँ, सवा नौ बजे का टाइम फ्रेम पे चलते हैं। सवा नौ कहा, ये सवा नौ, पहला रेड बना है, दूसरा वाला ग्रीन, दूसरा वाला हमने ट्रेड ले लिया, लेकिन देख रहे हैं कि ग्रीन बन रहा है, ये हमारा एसएल को हिट करने से पहले निकल जाइए। जैसा हमको कलर बदलता हुआ दिखता है कि ये रेड से ग्रीन बन रहा है, तुरंत निकल जाइए। कितना नुकसान होगा आपको पता है? सिर्फ आपका 5 से 10 पॉइंट ही आपका नुकसान जाएगा। 5 से 10 पॉइंट कितना, इतना सा होता है। अगला रंग बदलने दीजिए, ये ग्रीन बना है, रंग बदल गया है, ग्रीन बना है, अगला आप तुरंत लीजिए, आपको फायदा हो गया। तीसरा रंग बदल गया है, रेड बना है, रेड बदलने के बाद तुरंत फिर और एक आप यहां से ट्रेड ले सकते हैं। देखिए कितना बड़ा कैंडल बन रहा है। अगर इसको हम माप लेते हैं तो कम से कम ये 60 पॉइंट के आसपास है, 60 पॉइंट के आसपास है। 60 पॉइंट कितना होता है कम समय के लिए स्कैल्पिंग में बहुत बड़ा होता है। तो इस तरीके से आप पूरे दिन भर में बेशुमार ट्रेड ले सकते हैं। बाकी और टाइमिंग के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सवा नौ बजे एक टाइमिंग है, 10 बजे तक चलेगा। दूसरा टाइम आपको मिलेगा 12 बजे, ठीक है, या नोट करके रखिए 12 बजे। तीसरा टाइम आपको मिलेगा दोपहर के 2 बजे, बिल्कुल आपको मोमेंटम वहां से शानदार मिलेगा। तीसरा टाइम 3 बजे। ये तीन टाइम में मैं आपको बता दे रहा हूं, आपके लिए स्कैल्पिंग आपके लिए गोल्डन साबित होगा। 12 बजे से लेकर 12:30 बजे तक, 2 बजे से लेकर 2:30 बजे तक, 3 बजे से लेकर 3:25 तक आपको बहुत शानदार ट्रेड मिलेगा इसी स्कैल्पिंग में, इसी एक मिनट के टाइम फ्रेम पे। प्रैक्टिस करिए, बिना प्रैक्टिस करके पैसे मत लगाइएगा, मैं रिपीट करता हूं, कम से कम 2 महीना प्रैक्टिस करिए, रोज करिए। और रोज आप सोच के देखिए ना, आपको कितना सारा ट्रेड मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए। कम से कम 30-40 तो बार आप प्रैक्टिस कर ही पाएंगे। और 30-40 बार में जिस दिन आप 30 बार में 20 बार सफल हो गए तो समझ लेना तो आप प्रैक्टिस के सेशन का आधा पहुंचे हैं। और जिस दिन आप तीस बार में अगर अट्ठाईस बार आपने अगर बाजी मार दिया तो समझ लीजिए कि आप ट्रेडर बन गए। कोई स्ट्रेटेजी, कोई टाइम आपको कुछ फॉलो करने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ पैसा कमाएंगे option trading में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नीचे कमेंट करिए आपको और क्या सीखना है। कुछ कमेंट करना है, मुझे कुछ कॉम्प्लीमेंट देना है, आप ज़रूर, मुझे कुछ और चाहिए आपसे तो सारा कुछ लिख के मुझे बताइए, मैं आपके लिए ज़रूर आपकी सेवा करने के लिए आया हूँ। वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।